मुद्दों से भटकाते हैं।
आप देश के गरीब मत, बिल्कुल।
राहुल गांधी, राहुल राहुल गांधी में कोई दम नहीं है, जैसे बार बार आप कहते हैं रीलॉन्च, लेकिन रॉकेट नहीं चलेगा, नहीं चल पाएगा, तो फिर तो फिर इतनी फिक्र क्यों?
ये बौखलाहट बौखलाहट।
गौरव जी, गौरव जी,
जल भुन जाएँगे, यात्रा खत्म होने तक राख हो जाएँगे।
हाँ।
अच्छा एक अलका जी, एक बोलिए।
सौरभ जी ऐसा है, शांत तो करा लीजिए।
बोलिए बोलिए।
मैडम की आंखों में कुछ दिक्कत लग रही है, बार बार टिमटिमा रही है, कोई दिक्कत है? सुनिए मेरी बात, चलिए।
नहीं, आपकी जबान में कुछ लग रहा है, मैंने कहा डोज दूं, वो जो हमारे खानदानी एक बच्चे को हमने एक डोज दिया था।
सौरभ जी ऐसा है, इन्होंने किसी को कहा सिंड्रेला और सिलेंडर वाला, ठीक है,
मेरी आंखें ठीक है, आपकी तरह चश्मा नहीं लगा, मेरी आंखें ठीक है,
जी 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 ठीक
मैं मैं बताता हूं,
आपकी तरह चश्मा नहीं लगा।
ठीक, okay Alka ji, okay okay Alka ji,
सुनिए सुनिए।
डोज चाहिए हो तो मैं भिजवा देती हूँ।
okay Alka ji please, Alka ji okay okay Gaurav बोलिए।
धन्यवाद सौरभ जी, धन्यवाद।
सौरभ जी, जिनको ये नाम लेकर बुला रही थी ना, वही महिला गई, कोई उपनाम नहीं लगा था उसके नाम में, और उसने बिना सिलेंडर के अमेठी में जो वंशवादी थे उसके घर में आग लगा दी, हरा दिया चुनाव। मालूम है क्यों? क्योंकि मेहनत, ईमानदारी, कर्तव्य परायणता जनता का दिल जीत लेती है।
आग लगाने वाली पार्टी भी आग लगा रही है, अब सिर्फ वहां नहीं देश में आग लगा रहे हैं। इसीलिए श्री राहुल गांधी जी उस आग को
अमेठी में प्लीज हार हार हरा
अलका जी, अलका जी, अलका जी, मेरे पास समय
बुझाने के लिए
प्लीज चुप
अभी एक
भारत जोड़ो
कराइए।
एक कमेंट का और है, आप बोल लीजिएगा, बोल लेने दीजिए इनको।
यात्रा कर रहे हैं। धन्यवाद। ठीक है।
तो मैं यही कह रहा हूं, स्मृति ईरानी जी वो महिला हैं जिन्होंने अपनी मेहनत से अपनी पहचान बनाई, और राहुल गांधी जो उपनाम लगा के जाने जाते हैं उनको हराया अमेठी में जो उनका गढ़ था। दूसरी बात इन्होंने कही कि 10 लाख का सूट, अरे ये अपनी अपनी किस्मत और शख्सियत है। 10 लाख का सूट पहना, जब उसकी बोली लगी 4 करोड़ से ऊपर में वो बिका और वो सारा दान कर दिया गया।
किस्मत तो देखिए फकीर की, देश के हाथ में कटोरा पकड़वा दिया,
बताते हैं राहुल गांधी ने चालीस हजार की टी शर्ट, एक व्यक्ति से कहा चालीस हजार की टी शर्ट लो, ऊपर से चालीस हजार लो।
देश के हाथ में कटोरा पकड़ा दिया।
उस व्यक्ति ने कहा नहीं, तुम्हारी पाप की कमाई नहीं लूंगा। ये फर्क है शख्सियत का। अब कुछ आंकड़े देता हूं सौरभ जी। इन्होंने पहले बेरोजगारी की बात करी, बेरोजगारी के लेटेस्ट आंकड़े मेरे हाथ में हैं। आपको मालूम है बड़े प्रदेशों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी राजस्थान में है इकतीस दशमलव चार प्रतिशत और झारखंड में सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत और BJP शासित राज्य गुजरात में दो दशमलव छह प्रतिशत, मध्य प्रदेश में दो दशमलव छह प्रतिशत, महाराष्ट्र में दो दशमलव दो प्रतिशत और उत्तर प्रदेश में तीन दशमलव नौ प्रतिशत। ये एक आंकड़ा। दूसरा, इन्होंने सिलेंडर सिलेंडर कहा। मुझे याद आता है इनकी एक नेत्री थी, उनसे पूछा गया रेणुका जी से कि सिलेंडर के दाम इतने बढ़ गए हैं, बारह सौ रुपए के आसपास पहुंच गए, तो उन्होंने ऐसे झटका, हाँ, बारह सौ रुपए नहीं दे सकते हो क्या सिलेंडर के लिए? मनमोहन सिंह जी ने कहा पैसा पेड़ों में नहीं लगता।
जी।
सबसे महंगा सिलेंडर जनवरी दो हज़ार चौदह बारह सौ इकतालीस रुपए का कांग्रेस के समय में था। तीसरी बड़ी बात, महँगाई पे ये बात करेंगी, महँगाई का आंकड़ा,
चलिए ठीक, गौरव जी, शॉर्ट में बहुत
सौरभ जी मैं आ जाऊँ अब बीच में,
हाँ बस शॉर्ट में महँगाई
बस खत्म कीजिए।
समय बराबर है।
हाँ हाँ
का आंकड़ा रख के खत्म कर रहा हूं, दस सेकेंड।
<laughs> मैं आ जाती हूँ।
हाँ, महँगाई का आंकड़ा 2008 में नौ दशमलव जीरो नौ प्रतिशत, दो हजार तेरह में नौ दशमलव चार प्रतिशत,
हाँ
चलिए ठीक,
दो हजार नौ दस में डबल डिजिट में, हमारे समय में तीन दशमलव चार तीन प्रतिशत अट्ठारह में, दो हजार उन्नीस में चार दशमलव सात छह प्रतिशत और अभी सात प्रतिशत था, वो भी कम कर रहे हैं।
ठीक है, ओके ओके ओके। ये आंकड़े जो है देखिए रोज हमारे डिबेट्स में कांग्रेस और बीजेपी अपने अपनी तरफ से रखती है। गौरव ठीक है, अलका जी समय कम है, आप अपनी
सौ, या
नहीं, एक ही आंकड़ा है,
बात कहिएगा। नहीं नहीं, मैं अब मैं
सौरभ जी,
दो आंकड़े नहीं होते,
मैं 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 आपसे अब
सौरभ जी
सत्य का एक ही आंकड़ा होता।
आखिर में मैं आखिर में मैं आखिर में आपसे आप देखें, आपकी पार्टी के गोवा में आज लोग छोड़े, आपने कहा हमें परवाह नहीं है, इन्होंने इन्होंने बरगलाया, ठीक है मान लेता हूं, लेकिन कहीं भी कांग्रेस पार्टी अगर टूटती है, कमजोर कांग्रेस पार्टी होती है।
धन्यवाद।
मैं जानना चाहता हूं इस यात्रा इस यात्रा से आपकी वास्तविक उम्मीदें क्या हैं, क्या हासिल करेगी कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी की यात्रा से? अलका जी।
सौरभ जी एक सेकंड दीजिएगा। सौरभ जी मेरी बात सुनिएगा, मैं सिर्फ एक बात का जवाब दे रही हूँ।
हाँ हाँ,
उन्होंने कहा राजस्थान कांग्रेस की सरकार है, वहां महँगाई बेरोजगारी है। आपको पता है वहां पर 25 सांसद हैं, 25 के 25 सांसद एक नहीं दोनों बार भाजपा को दिए। इस बात पे किए कि 2 करोड़ नौकरियाँ प्रधानमंत्री जी हर साल।
वीडियो ऑन कर लीजिए अलका जी, वीडियो ऑन कर लीजिए, कैमरा ऑफ हो गया आपका।
अब आप, अब ठीक है, तो सौरभ जी
नहीं आप खैर बोलिए, आप बोलिए, हम अब दर्शकों को पता है कि आप ही बोल रही हैं, बोलिए।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद सौरभ जी। सौरभ जी राजस्थान में 25 सांसद आते हैं और एक नहीं दोनों बार 25 के 25 सांसद भाजपा और मोदी जी को इसलिए दिए क्योंकि उन्होंने कहा था हर साल 2 करोड़ नौकरियाँ मैं दूँगा, सिलेंडर में सब्सिडी दूँगा, इसलिए वो दी।
ठीक है।
आज वो सारा ठीकरा जो है राजस्थान की राज्य सरकार पर फोड़ रहे हैं, अपनी ज़िम्मेदारी से भाग रहे हैं। इससे बड़ी बेशर्मी की बात क्या होगी। अब मैं आपको कहती हूँ गोवा के संदर्भ में, गोवा के लोग ठगा महसूस कर रहे हैं, धर्म पे उनकी आस्था है, विश्वास है, उसके साथ बाइबल और कुरान के साथ धोखा हुआ है और भाजपा ने उन धर्म के साथ, आस्था के साथ विश्वास करने वालों को ले लिया।
नहीं नहीं, अब गोवा नहीं, सिर्फ शॉर्ट में दे, पूरे देश के लिए बताइए, अब देश राहुल गांधी के पीछे चलेगा, राहुल गांधी की बात मानेगा?
हाँ नहीं, देश राहुल गांधी जी के पीछे, राहुल गांधी जी के हाथ में जो तिरंगा झंडा है ना, ये संगी एक रंग के झंडे पे के नीचे चलवाना चाहते हैं।
ठीक है,
राहुल गांधी तीन रंग का झंडा तिरंगा, उसके पीछे लोग आ रहे हैं, राहुल गांधी जी के पीछे नहीं।
चलिए ठीक है,
हाँ, राहुल गांधी जी के हाथ में वो झंडा है। मुद्दा बेरोजगारी, महँगाई, देश की ओर जवाब।
ओके ओके अलका जी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।